तो आप सभी सोच रहे होंगे कि मैम ये पेंसिल हमें मुड़ी हुई सी क्यों दिख रही है, इसके मुड़े होने के पीछे कारण क्या है? ऐसे ही कुछ चल रहा है ना आपके दिमाग में। सो भाई hello students, welcome to Magnet Brains, this is Anamika Singh. कैसे हैं आप सभी? सो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम लेकर आए हैं आप सभी के लिए mini series, और mini series में आज का टॉपिक है कि ये तिरछी क्यों दिख रही है। कुछ जगह पे शायद सीधी सीधी भी दिख जाए आपको, हो सकता है क्योंकि मैंने ठीक से नहीं पकड़ा है, बट अगर मैं इसे ठीक से पकड़ूं तो ये आपको तिरछी यानी कि थोड़ी सी मुड़ी हुई दिखाई देगी, कुछ इस प्रकार से। लेकिन मैम इसके पीछे कारण क्या होता है, क्या आप हमें बता सकते हो? तो आप सभी ने प्रकाश के परावर्तन और अपवर्तन के बारे में सुना ही होगा ना। सो पहली बात तो यहाँ पर प्रकाश का परावर्तन बिल्कुल भी नहीं है। तो मैं इसे थोड़ा सा बेटा साइड में रख दूं पहले तो, क्योंकि इसे साइड में नहीं रखूंगी तो बताऊंगी कैसे। सो यहाँ पे प्रकाश का परावर्तन काम कर रहा है क्या? ना जी ना, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर काम कर रहा है प्रकाश का अपवर्तन। जब भी कोई प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वे अपने मार्ग से विचलित हो जाती है, जिसके कारण हमें वो थोड़ी सी तिरछी या फिर पेंसिल हमें मुड़ी हुई दिखाई दे रही है। सो प्रकाश का अपवर्तन हमसे क्या कहता है कि जब भी कोई प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाएगी सो वो अपने मार्ग से क्या हो जाएगी, विचलित हो जाएगी। बस इसी को हम क्या कहते हैं, प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। ये हमारा क्या होता है, नॉर्मल यानी कि अभिलंब। ये है एक माध्यम, जैसे मान लेते हैं कि ये है विरल माध्यम, और जैसे मान लेते हैं कि ये क्या है, पानी एक सघन माध्यम। सो हो गई ये प्रकाश की किरण ऐसे आई, भाई जानी ऐसे चाहिए थी, लेकिन जब भी ये विरल से सघन में आएगी तो अभिलंब की ओर झुक जाएगी, जिसके कारण हमें ये थोड़ी सी मुड़ी हुई है तिरछी दिखाई देगी। और वहीं अगर ये उल्टा होता कि अगर लाइट रे प्रकाश की किरण बेटा सघन से विरल में आती ना, तो ये अभिलंब से दूर हट जाती। सो कुछ इस प्रकार की कहानी या कॉन्सेप्ट होता है जिसके कारण हमें जो ये पेंसिल है या कोई छड़ भी होती तो वो हमें थोड़ी सी तिरछी या मुड़ी हुई दिखाई देती। सो I hope कि आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। कमेंट सेक्शन में इस तरीके के वीडियोस के लिए कमेंट जरूर करिएगा, और कोई कॉन्सेप्ट आपको जानना हो तो उसके लिए भी कमेंट जरूर करिएगा। एंड सबसे इंपॉर्टेंट, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो भाई, ताकि आपको हमारी इस तरीके की क्लासेस का नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप जब सभी को अपडेट भी मिलती रहे हमारी सारी वीडियोस की। सो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और किस तरीके के वीडियोस आप चाहते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट, इसे लाइक कर देना, इसे शेयर कर देना, और उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट, ये हमारे कुछ अदर प्लेटफॉर्म्स है जहां पर आप हमसे जुड़ सकते हैं। बाकी ये कुछ अदर प्लेटफॉर्म्स ऐसे हैं जहां पर आपको क्लासेस के अलावा और भी हाँ आपके एग्जाम से रिलेटेड या और भी तरह तरह की इंफॉर्मेशन आपको यहाँ मिलेंगी। So thank you class.